तो welcome है दोस्तों, नमस्कार आप सभी का। देखिए आप लोगों का एग्जाम है SEC PAPER का, और SEC PAPER में आपको क्या पढ़ना है उसी का आज हम लोग प्रीवियस ईयर question paper लाए हैं। ठीक है, SEC paper elementary computer application and software. ठीक है, तो देखिए ये प्रीवियस ईयर question paper है जो कि 2019 में पूछा गया पेपर है। और पहले ये जो पेपर था आपका semester 3 में ही पूछा जाता था, लेकिन बीएससी को, किसको, बीएससी को। लेकिन अब जो है ये आपका बीए, बीकॉम, बीएससी सबको कर दिया है न्यू एजुकेशन पॉलिसी में। ठीक है, तो चलिए देखते हैं किस टाइप के क्वेश्चन है। और अभी तक रिकॉर्ड है कि ये पेपर जो है पूछा गया है ना elementary computer application software, अभी तक सब बार इंग्लिश में ही आया है, इंग्लिश वर्जन में, किसी में भी हिंदी इंग्लिश दोनों में नहीं आया है। लेकिन इस बार संभावना है कि हिंदी और इंग्लिश दोनों में आएगा। ठीक है, तो चलिए देखते हैं। ये पेपर एक्चुअली इंग्लिश में है और मैं इसका दोनों भाषाओं में आपको बताऊंगा, हिंदी इंग्लिश दोनों में। ठीक है, चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए <clears throat> SEC PAPER, और ये 2019 में पूछा गया पेपर है। कहाँ का है जानकारी के लिए बता दूं, Ranchi University में पूछा गया पेपर है। ठीक है, अब आप किसी भी यूनिवर्सिटी से हो, अगर आपका सब्जेक्ट यही है तो डेफिनेटली मैच करेगा, npu हो, RU हो, चाहे अदर ऑटोनॉमस कॉलेज हो। टोटल 100 क्वेश्चन है, जिसमें से इस वीडियो में हम लोग 50 क्वेश्चन करने वाले हैं विथ आंसर। ठीक है, पहला क्वेश्चन है identify the device through which data and instruction are entered into a computer. ठीक है, यानी कि उस डिवाइस का नाम बताइए जिसके माध्यम से डेटा और जितने भी निर्देश होते हैं उसको कंप्यूटर में भेजा जाता है। ठीक है, तो उसको हम लोग इनपुट बोलते हैं। कोई भी चीज़ जो, कोई भी डेटा जब हम कंप्यूटर को देंगे तो वह इनपुट होगा, और जो कंप्यूटर से बाहर होगा वो आउटपुट होगा। ठीक है, नेक्स्ट है यहाँ पे arrange in ascending order the units of memory. तो ये जो मेमोरी के यूनिट्स हैं, इकाइयाँ हैं, इसको आपको अवरोही क्रम में, सॉरी आरोही क्रम में आपको सजाना है। आरोही मतलब बढ़ते क्रम में। तो देखिए सबसे छोटा यहाँ पे क्या है, KB, फिर उससे बड़ा MB, फिर उससे बड़ा GB, फिर उससे बड़ा TB। ठीक है, फुल फॉर्म जानते हैं, किलोबाइट, इसका एक मिनट, इसका किलोबाइट, इसका मेगाबाइट, इसका गीगाबाइट और इसका टेराबाइट। ठीक है, TB। आगे देख लेते हैं नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर 3। इसमें पूछा गया है which one is the result of the output given by a computer. ठीक है, तो देखिए कंप्यूटर क्या बोलेंगे कि कंप्यूटर द्वारा जो आउटपुट दिया जाता है, आउटपुट परिणाम दिया जाता है, उसे क्या बोलते हैं। तो कंप्यूटर हमें जो आउटपुट परिणाम देता है उसको हम लोग इंफॉर्मेशन बोलते हैं, हिंदी में सूचना बोलते हैं। ठीक है, हम लोग डेटा देते हैं इनपुट, और वो आउटपुट में हमें क्या देता है, इंफॉर्मेशन। नेक्स्ट है 4 number, a light sensitive device that convert drawing, printed text और other image into digital form. ठीक है, यानी कि हम लोग बोल सकते हैं कि जब हम उस मशीन का नाम बताएं जिसमें हम लोग चित्र या फिर कोई भी टेक्स्ट देते हैं उसको डिजिटल फॉर्म में परिवर्तित कर देता है। ठीक है, तो ऐसा कौन परिवर्तित करता है? स्कैनर। स्कैनर में आप देखिए कुछ भी चीज़ें रखिए, फोटो रखिए चाहे टेक्स्ट रखिए, वो उसको डिजिटल फॉर्म में कंप्यूटर में अपलोड कर देता है। ठीक है, तो उसको क्या बोलेंगे? स्कैनर। ठीक है, नेक्स्ट, तो स्कैनर एक प्रकार का इनपुट डिवाइस है। ठीक है, 5 नंबर हमारा क्वेश्चन है, which is used with a study to produce free hand drawing. ठीक है, तो ये सॉरी स्टडी मैंने बोल दिया ना, ये आपका टाइलस है। ठीक है, टिलस स्टिलस, ये आपका एक तरह से पेन होता है। ठीक है, एक प्रकार का ये पेन होता है और इसका यूज क्या कहाँ किया जाता है? तो इसका यूज किया जाता है दोस्तों, हम लोग इसका जनरली जो यूज करते हैं वो टैबलेट्स में करते हैं। ठीक है, अगर आपने टैबलेट चलाया होगा तो इसको मालूम है, तो टैबलेट में इसका यूज करते हैं स्टाइलस का। आगे देख लेते हैं, नेक्स्ट है हमारा एक पेन की तरह होता है। 6 नंबर है, which computer application scan text and convert into readable form in computer. ठीक है, यानी कि कंप्यूटर का कौन सा एप्लीकेशन टेक्स्ट को स्कैन करता है और कंप्यूटर में पढ़ने में परिवर्तित करता है। ठीक है, तो उसको हम लोग बोलते हैं OCR। क्या बोलते हैं? OCR। और इसका फुल फॉर्म होता है ऑप्टिकल कैरेक्टर रीडर। ठीक है, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है आपका 7 नंबर और इसमें पूछा गया है कि which output device, इनमें से कौन सा आउटपुट उपकरण, which output device of a computer is use for training presentation. देखिए क्लास में अक्सर देखे होंगे या फिर ट्रेनिंग प्रेजेंटेशन में किस आउटपुट डिवाइस का प्रयोग किया जाता है, तो दोस्तों उसको हम लोग बोलते हैं, क्या बोलते हैं? प्रोजेक्टर। ठीक है, तो ये हो जाएगा आपका प्रोजेक्टर, दो गो है, मल्टीमीडिया प्रोजेक्टर और एक है इंजेक्ट और लेजर प्रिंटर, नहीं ये वाला। ठीक है, तो मल्टीमीडिया प्रोजेक्टर इसका राइट आंसर हो जाएगा। मल्टीमीडिया प्रोजेक्टर का प्रयोग ट्रेनिंग और लाइव क्लास वगैरह को स्कूलों में पढ़ाने के लिए किया जाता है। ठीक है, नेक्स्ट हम लोग देख लेते हैं, तो हमारा अगला क्वेश्चन है यहाँ पे, which of the following keys are present on the top row of the keyboard. तो देखिए जब भी कीबोर्ड आपने देखा होगा तो कीबोर्ड में जो सबसे ऊपर लाइन में होता है, सबसे ऊपरी लाइन में, इसमें फंक्शन की होते हैं, सिम्बॉल्स होते हैं, ठीक है, और आपका प्रिंट, स्क्रॉल ये सभी होते हैं। ठीक है, जनरली एस्केप का होता है सबसे पहले एस्केप, उसके बाद F1, F2, F3 करके F12 तक जाता है। तो मेनली जो होता है यहाँ पे फंक्शन की होते हैं, 12 को फंक्शन की होता है F1 करके F1, F2। ठीक है, तो क्या हो जाएगा कि कौन सी कीबोर्ड में प्रथम पंक्ति में आने वाली पंक्तियों को, सॉरी प्रथम पंक्ति में आने वाली जो कुंजियाँ हैं उसको क्या बोलेंगे, फंक्शन कीज, ठीक है। देखिए हिंदी करना ना थोड़ा मुश्किल हो जाता है क्योंकि मैं खुद हिंदी मीडियम से पढ़ा हूँ, तो इंग्लिश और हिंदी ट्रांसलेट करने में मुझे दिक्कत होता है, ठीक है। चलिए कोई बात नहीं, कर लूँगा, आपको समझ में आ जाएगा उतना, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा which among the device that convert computer output into a form that can be transmitted over a telephone, ठीक है। यानी कि कौन सा वह उपकरण है जो कंप्यूटर को आउटपुट को एक ऐसे रूप में बदलता है जिसमें टेलीफोन लाइन आपका जो है कनेक्शन हो जाता है, ठीक है, टेलीफोन लाइन दिया जा सकता है, तो उसको हम लोग बोलते हैं मॉडेम। जब भी टेलीफोन लाइन में कनेक्शन की बात हो तो हम लोग मॉडेम का यूज करते हैं। मॉडेम इसका फुल फॉर्म होता है मॉड्यूलेटर और डीमॉड्यूलेटर, ठीक है। ये एक इनपुट भी है, आउटपुट भी है। मॉडेम इनपुट भी है और आउटपुट भी है, ठीक है। और देखे होंगे आपने इस तरह से रहता है, इस तरह से रहेगा और यहाँ पे दो को जो है इस तरह से निकला रहता है तीर जैसा, ठीक है। कनेक्शन देखे होंगे, नहीं देखे हैं तो अब देखिएगा तो पकड़ लीजिएगा कि ये जो है मॉडेम है। आगे देख लेते हैं नेक्स्ट हमारा 10वां question, name the device that convert text information into a spoken sentence, ठीक है। देखिए उस उपकरण का नाम बताना है जिसमें हम लोग जो है बोलते हैं और वह टेक्स्ट में परिवर्तित कर देता है, ठीक है। बोले गए चीज़ों को टेक्स्ट में परिवर्तित कर देता है, तो सिंपल सा है, स्पीच सिंथेसाइजर इसको बोलते हैं, ठीक है। ये आपका एक प्रकार का इनपुट डिवाइस है। जैसे हम लोग बोले, जैसे माइक्रोफोन होता है ना, बोलते हैं और वो लिखते जाता है, ठीक है, उसी तरह से स्पीच सिंथेसाइजर होता है, जो चीज़ बोलते जाइएगा वो लिखते जाएगा, ठीक है। 11 नंबर क्वेश्चन है, which device, कौन सा device, which device of computer operation dispense with the use of keyboard, ठीक है। यानी कि हम लोग बोलेंगे कि कंप्यूटर का कौन सा उपकरण है जो कीबोर्ड का उपयोग किए बिना क्या बोलेंगे कंप्यूटर में सूचनाओं को देता है। तो हम लोग बोलेंगे कंप्यूटर में माउस एक ऐसा डिवाइस है जो कि कीबोर्ड का यूज किए बिना आपको जो है कंप्यूटर में इनपुट करने का देता है, ठीक है। तो माउस इसका राइट आंसर हो जाएगा, माउस एक इनपुट डिवाइस है। नेक्स्ट है हमारा यहाँ पे, और माउस का खोज डगलस सी एंजलवर्ट ने किया था। Which output device is used for translating information from a computer into क्या है यार, पिक्टोरियल है ना, हाँ, पिक्टोरियल फॉर्म ऑन पेपर, ठीक है। यानी कि कंप्यूटर को क्या बोलेंगे, कंप्यूटर को सूचना जो देता है फॉर्म, इमेज के फॉर्म में, ठीक है, उसको आउटपुट डिवाइस का नाम बताना है, ठीक है। तो सिंपल है, मतलब सिंपल सा बता देता हूँ कि जो प्रिंट करता है उसको क्या बोलेंगे, तो प्रिंटर बोलेंगे। तो यहाँ पे प्रिंटर ऑप्शन नहीं है, ठीक है। आउटपुट जो देता है हमें पिक्चर के रूप में, कंप्यूटर से चित्र के रूप में निकलता है, तो उसको प्रिंटर ही बोलेंगे, लेकिन प्रिंटर यहाँ पे ऑप्शन में नहीं है। तो ये जो प्लॉटर लिखा है ना, ये भी एक प्रकार का प्रिंटर है जिससे हम लोग बड़े बड़े पोस्टर प्रिंट करते हैं, ठीक है। तो प्लॉटर इसका राइट आंसर हो जाएगा। 13 नंबर हमारा है any device that perform signal conversion is, ठीक है। तो देखिए सिग्नल कन्वर्जन करने का बात किया गया है, यानी कि जो संचार का रूपांतरण करने का बात करता है तो हम लोग बोलेंगे मॉडेम, ठीक है। संचार यानी कि नेटवर्क यानी कि टेलीफोन, ठीक है। तो मॉडेम इसका राइट आंसर हो जाएगा। आगे देखते हैं 14 नंबर क्वेश्चन, 14 नंबर, इसमें पूछा गया है which printer, कौन सा printer use a combination of laser beam, ठीक है, एंड इलेक्ट्रो फोटोग्राफिक टेक्निक, यानी कि कौन सा कंप्यूटर है जो कि लेजर बीम का उपयोग करता है, ठीक है, और फोटोग्राफिक टेक्निक का यूज करके प्रिंट करता है, तो उसको हम लोग बोलते हैं दोस्तों लेजर प्रिंटर, ठीक है। लेजर प्रिंटर सबसे फास्ट प्रिंटर है, सबसे महंगा प्रिंटर है, एक मिनट में 200 से 2000 पेज प्रिंट कर सकता है लेजर प्रिंटर, ठीक है। नेक्स्ट है आपका joystick is primarily use to, तो जॉयस्टिक, एक मिनट, जॉयस्टिक एक प्रकार का माउस है जिसका उपयोग जो है हम लोग गेम खेलने के लिए करते हैं, यानी कि कंप्यूटर गेमिंग, ठीक है। जॉयस्टिक क्या है, एक प्रकार का गेम खेलने का मतलब माउस है जो कि इसका जनरली यूज गेम खेलने के लिए किया जाता है। वो रईस घर के बच्चे करते हैं, आप किए हैं तो आप भी रईस हैं। डेफिनेटली बता रहा हूँ कि जॉयस्टिक लेके आप गेम खेलिएगा तो आम आदमी तो देखेगा ही नहीं होगा कि जॉयस्टिक होता क्या है। मैंने देखा है बट इमेज में देखा है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है in MICR stand for, तो MICR का फुल फॉर्म क्या होता है पहले ये जान लीजिए। मैग्नेटिक इंक कैरेक्टर रीडर, इसमें C का नाम क्या है तो कैरेक्टर हो जाएगा, मैग्नेटिक इंक कैरेक्टर रीडर। तो कैरेक्टर कहाँ पे है, ये हमारा डी आंसर हो जाएगा। इसका उपयोग जो है MICR का चेक को रीड करने के लिए, पैसा को काउंट करने के लिए बैंक में किया जाता है, ठीक है। यार अभी अभी खाना खा के उठाऊँ ना, इसलिए थोड़ी सी अकबक जैसा लग रहा है। जस्ट खाना खा के उठा, छत चढ़ा, अपने रूम में गया और आपका वीडियो रेडी करने लगा। चलिए ऐसे मेरा एग्ज़ाम है फिर भी मैं आप लोग को दे रहा हूँ कंटेंट, क्योंकि आप लोग का भी एग्ज़ाम है, ठीक है। तो मैं अपना एग्ज़ाम को मेकअप कर लूँगा, ज़्यादा पढ़ूँगा थोड़ा, रात को कम सोऊंगा, हो जाएगा। एनी डाटा और instruction entered into the memory of a computer is considered as, ठीक है, यानी कि कंप्यूटर की मेमोरी में जो हम डेटा दर्ज करते हैं या निर्देश दर्ज करते हैं, ठीक है, उसको क्या बोलेंगे। तो देखिए कंप्यूटर में हम लोग दर्ज करेंगे मेमोरी में, यानी कि स्टोरेज कर रहे हैं, स्टोर कर रहे हैं, तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए स्टोर। ठीक है, स्टोर को हिंदी में क्या बोलते हैं? स्टोर रूम, भंडार गृह। ठीक है, तो स्टोर का हिंदी हो जाएगा भंडार। अगला है हमारा time during which a job is processing by computer. ठीक है, यानी कि वह समय जिसके दौरान कंप्यूटर पर किसी कार्य को किया जाता है उसको क्या बोला जाता है। ठीक है, तो जब हम लोग किसी काम को करते हैं कंप्यूटर में तो उसको बोला जाता है, क्या बोला जाता है? एग्जीक्यूशन टाइम। ठीक है, एग्जीक्यूशन टाइम, और हिंदी में बोलते हैं निष्पादन समय। ठीक है, आगे देख लेते हैं। और डिले मतलब होता है देरी करना, यानी कि विलंब करना। रियल टाइम मतलब होता है वास्तविक समय, और वेटिंग टाइम मतलब प्रतीक्षा करना, ठीक है, इंतज़ार करना। नेक्स्ट है आपका यहाँ पे which of the following circuit is use as memory device in computer. ठीक है, यानी कि निम्नलिखित में से कौन सा सर्किट का मेमोरी डिवाइस के रूप में उपयोग किया जाता है। ठीक है, तो मेमोरी उपकरण के रूप में किसका उपयोग किया जाता है? देखिए रेक्टिफायर का होगा नहीं, क्योंकि रेक्टिफायर जनरली <clears throat> flow को चेंज करने के लिए <clears throat> एक मिनट यार पानी पीने दीजिए, फ्लो को चेंज करने के लिए किया जाता है। यहाँ पे हो जाएगा आपका फ्लिप फ्लॉप। ठीक है, फ्लिप फ्लॉप का उपयोग जो है एक प्रकार की मेमोरी के रूप में किया जाता है। थोड़ा सा पानी पी लेता हूँ। आगे देख लेते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा which of the following was the first, क्या गया, फर्स्ट इंटेल प्रोसेसर। तो जो इंट्रोड्यूस किया गया इंटेल का प्रोसेसर, प्रोसेसर आपने नाम सुना होगा कि बहुत सारा प्रोसेसर होता है और जिसका जितना ज़्यादा प्रोसेसर होगा वह उतने अच्छे से काम करेगा। ठीक है, जैसे कि मेरे लैपटॉप में इंटेल राइजन 5 का प्रोसेसर है। ठीक है, तो उसी तरह से बहुत सारा प्रोसेसर है, जिसमें से सबसे पहला जो इंटेल का प्रोसेसर आया उसका क्या नाम था? तो देखिए उसका नाम था 4004, 4004। ठीक है, इंटेल प्रोसेसर 4004 सबसे पहला प्रोसेसर था इंटेल का। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। तो नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है which memory is non volatile and may be written once only. ठीक है, ओनली ऑन्स, यानी कि हमारा हो जाएगा, मैंने कल बताया था वोलाटाइल और नॉन वोलाटाइल, अगर आपने देखा होगा वीडियो तो समझ में आ गया होगा कि कौन सी मेमोरी जो है आपका नॉन वोलाटाइल है। ठीक है, जिसमें एक ही बार लिखा जा सकता है। तो देखिए इसको हम लोग बोलेंगे PROM, programmable read only memory. ठीक है, सबका फुल फॉर्म एक बार बता दूं। रैम का फुल फॉर्म सबको जानते हैं, रैंडम एक्सेस मेमोरी। EEPROM का फुल फॉर्म होता है इरेजिबल programmable erasable programmable, एक मिनट यार, sorry, electrically erasable programmable read only memory, ठीक है, EEPROM है ना, तो electrically erasable programmable read only memory. और EPROM का होता है erasable programmable read only memory, PROM का होता है प्रोग्रामेबल रीड ओनली मेमोरी, ठीक है। और यहाँ पे क्या पूछा गया है कि which memory is non volatile and may be written once, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा PROM। Next है हमारा a kilobyte also refers to as KB is equal to, तो देखिए एक किलोबाइट में कितने बाइट होते हैं, तो एक किलोबाइट में 1024 बाइट होते हैं, ठीक है, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है हमारा यहाँ पे ROM is needed for storing an initial program called, ठीक है। तो देखिए रोम जो है स्टोर करता है इनिशियल प्रोग्राम, इसको क्या बोला जाता है, ठीक है, इनिशियल मतलब प्रारंभिक प्रोग्राम, तो इसको क्या बोला जाता है, इसको बोला जाता है बूट स्ट्रैप लोडर, ठीक है। और बूट स्ट्रैप लोडर कब होता है, तो जब हम लोग कंप्यूटर को ऑन करते हैं या लैपटॉप को ऑन करते हैं, ठीक है। आगे देख लेते हैं 24 नंबर क्वेश्चन, यहाँ पे फुल फॉर्म पूछा गया है EEPROM का, अभी मैंने बताया है electrically erasable programmable read only memory, कहाँ है, तो इलेक्ट्रिकली, यही वाला electrically erasable programmable read only memory, ठीक है। देखिए बहुत मुश्किल से ये पेपर मैंने खोज खोज के मिला है वहाँ पे, ठीक है। चलिए बहुत सारे दोस्तों से कांटेक्ट करना पड़ता है तब जाके आप लोगों को ये question paper मिल पाता है। नेक्स्ट आगे देख लेते हैं, तो हमारा क्वेश्चन है the operation that does not involves clock cycle is, ठीक है, यानी कि पूछा गया है इसमें से कि कौन सा है जो कि क्लॉक साइकिल में शामिल नहीं होता है, क्लॉक साइकिल में शामिल नहीं होता है। देखिए क्लॉक साइकिल में ये शामिल नहीं होगा, ये हो जाएगा आपका इंस्टॉलेशन डिवाइस। जब हम लोग किसी डिवाइस को इंस्टॉल करते हैं ये आपका क्लॉक साइकिल में शामिल नहीं है। बाकी एग्जीक्यूशन, फैक्ट, ठीक है, और डिकोड, ये सभी आपके शामिल है क्लॉक साइकिल में। नेक्स्ट है आपका CISC क्या होता है, CISC का फुल फॉर्म यहाँ पे पूछा गया है। तो देखिए इसका फुल फॉर्म होता है complex instruction set of computer होता है, सेट कंप्यूटर लिखा है लेकिन सेट ऑफ कंप्यूटर होता है, complex instruction set of computer, option B. आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 27 है, और इसमें पूछा गया है कि which of the following processor has a fixed length of instruction, ठीक है, यानी कि इनमें से किस प्रोसेसर का एक फिक्स लंबाई निश्चित होती है, ठीक है। तो राइट आंसर हो जाएगा आपका यहाँ पे रिस्क का, RISC का, ठीक है, रिस्क। नेक्स्ट है आपका यहाँ पे MAR का फुल फॉर्म पूछा गया है। MAR stand for, MAR stand for, ठीक है। तो मार का स्टैंड क्या है, मार दीजिए यार जितना होगा, इसका हो जाएगा मेन एड्रेस रजिस्टर, ठीक है। नेक्स्ट है आपका यहाँ पे 29 नंबर। आप question paper देख के तो बोलेंगे बाबा क्या होगा मेरा एग्जाम में, नहीं। चलिए देखिए, कंप्यूटर जो लोग पढ़े हैं उसके लिए इजी है, बाकी सब के लिए तो पहाड़ है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है 29 नंबर, और देखा जाए तो ये सब्जेक्ट जो है बीएससी कंप्यूटर साइंस वालों का ही होना चाहिए, या फिर जो लोग बीएससी में अपने मन से लेना चाहते हैं वही लोगों का होना चाहिए, लेकिन सबके लिए कंपलसरी कर दिया है। और पेपर हिंदी में आएगा तब तो थोड़ा राहत भी मिलेगा, लेकिन इंग्लिश में केवल आ गया तब तो हिंदी मीडियम के सभी बच्चे <laughs> बीमार हो जाएंगे। चलिए आगे देखते हैं। तो यहाँ पे है क्या है, a circuitry that process that respond to and process the basic instruction that are required to drive a computer system, ठीक है। यानी कि क्या बोलेंगे कि एक जो सर्किट है जिसमें आपका कंप्यूटर सिस्टम चलाने के लिए जो भी बुनियादी इंस्ट्रक्शन का उपयोग होता है उसको कौन एक तरह से संशोधित करता है, ठीक है। तो सिंपल सी बात है कि कौन कंप्यूटर को चलाने का काम करता है, तो कंप्यूटर को चलाने का काम करता है प्रोसेसर, ठीक है। प्रोसेस करने का काम कौन करता है, प्रोसेसर। यहाँ से भी आप लोग पकड़ सकते हैं कि यहाँ पे प्रोसेस लिखा है तो यानी कि प्रोसेसर होगा, ठीक है। आगे देख लेते हैं। नेक्स्ट है आपका DMA। DMA module can communicate with CPU through. तो देखिए DN जो है आपका एक तरह से ये CPU के साथ कैसे संचार में या अपनी कम्युनिकेट करता है, ठीक है। तो CPU के साथ ये, एक मिनट यार, ये गलत होगा यहाँ पे, ये बस हो जाएगा इसका राइट आंसर, ठीक है। साइकिल टेलिंग नहीं होगा, ये बस हो जाएगा यहाँ पे, क्योंकि ये जो करता है बस एंड कंट्रोल लाइंस के थ्रू CPU और DMA एक दूसरे से कम्युनिकेट करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे नॉन ऑफ this इसका राइट आंसर हो जाएगा। और अगर आप आंसर लिखना चाहते हैं तो लिख लीजिएगा बस एंड कंट्रोल लाइंस, ठीक है, इसका राइट आंसर होगा। आगे देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे। बाकी जो इसका भी मतलब बंदे ने बहुत ज़्यादा क्वेश्चन सही मारा है, ठीक है। The ALU unit of a computer, ALU कंप्यूटर का फुल फॉर्म जानते हैं, अरिथमेटिक लॉजिकल यूनिट, और यह क्या काम करता है, तो मैथमेटिकल से जुड़े काम करता है, यानी कि can perform all types of arithmetical operation, ठीक है। ALU किसका भाग है, CPU का भाग है। CPU के तीन भाग होते हैं। ये हमारा जो CPU है सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट, इसके तीन भाग हैं। कौन कौन? एक है आपका CU जिसको हम लोग कंट्रोल यूनिट बोलते हैं, एक है आपका ALU arithmetic logic unit बोलते हैं, और एक है आपका मेमोरी, ठीक है। ये इस कंप्यूटर को कंट्रोल करने का काम करता है। ये जितना भी गणित का काम होता है एरिथमेटिक का, ये अरिथमेटिकल लॉजिकल यूनिट करता है, और मेमोरी डेटा को स्टोर करने का काम करता है, ठीक है। आगे देखते हैं 32 नंबर क्वेश्चन है, a CPU has 16 bit program counter, this means that the CPU can address, ठीक है। यानी कि हम लोग बोलेंगे कि CPU में जो 16 बिट प्रोग्राम काउंटर होता है इसका इस्तेमाल CPU में कब किया जाता है, ठीक है। तो देखिए can address मतलब सॉरी किस एड्रेस के लिए किया जाता है, तो 16 बिट मेमोरी लोकेशन के लिए किया जाता है, ठीक है। देखिए हिंदी वालों को दिक्कत हो रहा होगा क्योंकि मैं खुद अच्छे से हिंदी में उतना कंफर्टेबल रूप से नहीं हूँ जितना, मतलब मेरा वर्ड पावर थोड़ा कमज़ोर है, ठीक है, इंग्लिश में, इसलिए मैं हिंदी प्रॉपरली इसका नहीं कर पा रहा हूँ अच्छे से किसी किसी क्वेश्चन का। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका यहाँ पे, the quantity of double word is, ठीक है। तो देखिए जब हमारा डबल वर्ड आता है तो उसका क्वांटिटी यानी कि क्या बोलेंगे, दोहरे शब्द की मात्रा कितनी होती है। तो देखिए सिंगल शब्द जो होता है आपका कितना होता है, सिंगल शब्द होता है आपका डबल वर्ड ना, सिंगल शब्द होता है आपका 16 बिट का, तो डबल हो जाएगा आपका 32 का, ठीक है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है आपका यहाँ पे the given hexadecimal number is equal to, तो देखिए हेक्साडेसिमल जो नंबर होता है इसमें इसका बेस वैल्यू होता है 17। सबसे पहले जान लीजिए बाइनरी का बेस वैल्यू होता है 2, यानी कि इसमें दो ही को संख्या यूज होगा, एक 0 और एक 1। एक होता है ऑक्टल, क्या होता है ऑक्टल नंबर, ऑक्टल में बेस वैल्यू होता है यहाँ पे 9, यानी कि इसमें जो है संख्या यूज होगा वह 9 ही को संख्या यूज होगा, जिसमें 0 से लेकर के 8 तक यूज होता है, 0 1 2 3 4 5 6 7 8, 8 तक यूज होगा, 9 का यूज नहीं होता ऑक्टल में, ठीक है। एक होता है डेसिमल, डेसिमल में किसका यूज होता है, तो जो डेसिमल होता है उसमें 0 से लेकर के 9 तक, यानी कि 10 को संख्या का यूज होता है, इसका बेस वैल्यू होता है 10, ठीक है। और एक होता है हेक्साडेसिमल जिसमें 17 संख्याएं होती हैं, ठीक है, और इसमें जो यूज होता है हेक्साडेसिमल में 1 से लेकर 16 तक की संख्याओं का यूज किया जाता है, ठीक है। अब यहाँ पे पूछा गया the given hexadecimal number is equal to. देखिए इसको एक मैथ का पूरा का पूरा कैलकुलेशन है ये वाला, ठीक है। तो यहाँ पे दिया गया है कि 1E.53 को हेक्साडेसिमल में बदलना है। देखिए नीचे में अगर 16 रहेगा तो हेक्साडेसिमल बोलेंगे, नीचे में अगर 8 रहेगा तो उसको हम लोग ऑक्टल बोलेंगे, अगर नीचे में 10 रहेगा तो हम लोग डेसिमल बोलेंगे, अगर नीचे में यहाँ पे 2 रहता तो उसको हम लोग बाइनरी बोलते हैं, ठीक है। तो इसको चेंज करना है, आप लोग इसे सीखना पड़ेगा, नहीं तो आप डायरेक्टली रट सकते हैं क्योंकि ये क्वेश्चन सब आते हुए हैं और आया हुआ है तो पूछा जा सकता है, ठीक है। तो इसको क्या बोलेंगे, इसका राइट आंसर हो जाएगा 36.246 का ऑक्टल संख्या, ठीक है। ऑक्टल संख्या में ये चेंज हो जाएगा। आगे देख लेते हैं, नेक्स्ट आपका है यहाँ पे the octal number, ये आपका ऑक्टल नंबर दिया गया है, नीचे में 8 है, 651.124, ठीक है। तो इसको हेक्साडेसिमल में चेंज करना है, इसका हेक्साडेसिमल हो जाएगा 1A9.2A hexadecimal, ठीक है। नेक्स्ट आपका यहाँ पे तीसरा है कि कन्वर्ट the hexadecimal number, ये आपका है 1E2 और 6 है, तो इसको हेक्साडेसिमल में चेंज करना है, तो इसका 483 हो जाएगा। कहाँ गया 483, 482 होगा, एक मिनट, 482 होगा, 83 होगा यार, 482 होगा, ठीक है। इसको सीखना पड़ेगा आपको, टाइम लगेगा लगभग कितना, 1 घंटा टाइम लग जाएगा इसको अगर सीखना चाहते हैं तो, ठीक है। नेक्स्ट है आपका यहाँ पे 170 को डेसिमल है, इसको आपको करना है इक्विवेलेंट टू। देखिए 110 है डेसिमल क्योंकि नीचे में 10 है, तो इसको आप चेंज करना है हेक्साडेसिमल में, यानी कि 16 में चेंज करना है। तो इसका कितना हो जाएगा, इसका हो जाएगा आपका ए, यानी कि ये वाला हो जाएगा ऑप्शन डी, ठीक है। और नीचे में 16 लिखना भूल गया तो यहाँ पे 16 होगा, ठीक है, हेक्साडेसिमल AA। आगे देखते हैं, नेक्स्ट है आपका 38 नंबर क्वेश्चन, पूछा गया the code where all successive number differ from their preceding number by single bit is, ठीक है। यानी कि पूछा गया है क्या, एक मिनट, चलिए सॉरी यार, बार बार डकार आता है। क्या पूछा गया, the code where all successive number differ from their preceding number by single bit is, ठीक है। यानी कि वह कोड है जिसमें आपका जितने भी क्रमिक नंबर्स हैं, संख्याएं हैं, इसके पहले वाली संख्याएं बिट से अलग अलग होती हैं उनको हम लोग क्या बोलेंगे, ठीक है। तो इसको बोलेंगे हम लोग ग्रे बिट, ठीक है। तो यहाँ पे केवल ग्रे लिखा है तो इससे भी हम लोग पकड़ सकते हैं ग्रे। नेक्स्ट है आपका यहाँ पे 29 नंबर, इसमें पूछा गया है कि how many and gates are required to realize y is equal to c plus d and plus e plus f plus g, ठीक है, क्वेश्चन मार्क। तो ये आपका लॉजिकल गेट का क्वेश्चन है। लॉजिकल गेट अगर आप पढ़े होंगे तो बहुत अच्छा, नहीं पढ़े हैं तो नहीं बनेगा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा 2, ठीक है। नेक्स्ट है यहाँ पे, तो लॉजिकल गेट में दो गो जनरली सैंपल का यूज किया जाता है, एक 0 एक 1। 0 that means power supply नहीं हो रहा है और 1 that means कि पावर सप्लाई हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे पूछा गया है the NOR gate output will be high if the two inputs are, then two inputs are 0 0, यानी कि not power supply, ठीक है। आगे देख लेते हैं नेक्स्ट आपका 41 नंबर, और universal logical gate is one which can be use to generate any logical function, which of the following is a universal logic gate, ठीक है। तो इसको हम लोग बोलते हैं नैंड गेट, ठीक है। नैंड गेट और गेट, ये सब आपको पढ़ना है, एंड गेट। आगे देख लेते हैं नेक्स्ट आपका है 42 नंबर, और इसमें पूछा गया है कि a full address logic circuit will have, ठीक है। तो लॉजिक सर्किट का जो फुल एड्रेस होता है वह क्या है, तो देखिए इसका राइट आंसर हो जाएगा 3 inputs and 2 outputs are logic circuit, ठीक है। 3 inputs and 2 outputs are logic circuit. एक पूर्ण जो आपका लॉजिक सर्किट होता है इसी से बनता है। नेक्स्ट है आपका यहाँ पे the gates required to build a half address are, ठीक है। Gates required to build a half address are, तो देखिए हाफ एड्रेस जब भी बनता है तो आपका किससे बनेगा, EX और गेट एंड एंड गेट से, ठीक है। 44 नंबर क्वेश्चन देखिए, और यहाँ से आपका लॉजिक गेट का क्वेश्चन ख़त्म होता है, ठीक है। बोला गया है कि set of program which consist of full set of documentation is term as, ठीक है। एक मिनट, डॉक्यूमेंट्स है, डॉक्यूमेंटेशन मैंने बोल दिया, सॉरी, ठीक है, नहीं यार डॉक्यूमेंटेशन है। तो क्वेश्चन क्या हो जाएगा, set of program which consist of full set of documentation, यानी कि प्रोग्रामों का सेट जिसमें जो डॉक्यूमेंट्स होते हैं यानी कि दस्तावेज होते हैं का पूरा सेट, उसको हम लोग क्या बोलते हैं शॉर्ट में, तो दोस्तों इसको हम लोग बोलते हैं सॉफ्टवेयर, कंप्यूटर सॉफ्टवेयर या सॉफ्टवेयर पैकेज, ठीक है। तो ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और कहीं कहीं पे डायरेक्टरी भी लिखा हुआ मिल जाता है आपको। नेक्स्ट देख लेते हैं, तो अगला क्वेश्चन है हमारा यहाँ पे program which is use to control system performance is classified as, ठीक है।
यानी कि सिस्टम प्रदर्शन को नियंत्रित करने के लिए, जो हमारा सिस्टम प्रदर्शन होता है, ठीक है, उसको नियंत्रित करने के लिए किस प्रोग्राम को अलग से क्लासिफाइड किया जाता है, ठीक है, तो इसको बोलते हैं सिस्टम प्रोग्राम। तो यहाँ पर भी सिस्टम था, यहाँ पर भी सिस्टम था, आप लोग पकड़ सकते थे। नेक्स्ट है आपका यहाँ पे load address for the first word of program is called, ठीक है, यानी कि हम लोग बोल सकते हैं कि प्रोग्राम का जो पहला शब्द होता है, ठीक है, जिसे लोड किया जाता है, उस पता को हम लोग क्या बोलते हैं, उस एड्रेस को क्या बोलेंगे, तो उसको बोलते हैं हम लोग लिंक एड्रेस, ठीक है, लिंक एड्रेस ऑप्शन ओ है। आगे देख लेते हैं। नेक्स्ट है आपका प्रोग्राम का फुल फॉर्म पूछा गया है कि अब प्रोग्राम, तो हो जाएगा right answer of program is a device that perform a, नहीं यार प्रोग्राम डिवाइस नहीं है, is a sequential of instruction. हाँ, एक प्रोग्राम जो है सीक्वेंशियल ऑफ इंस्ट्रक्शन है, बहुत सारे इंस्ट्रक्शन का एक ग्रुप होता है प्रोग्राम, ठीक है, निर्देशों का एक क्रम होता है, सीरीज होता है प्रोग्राम। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, अ सीक्वेंस ऑफ इंस्ट्रक्शन, ठीक है। नेक्स्ट आपका यहाँ पे कि what is the difference between mnemonic code and machine code ना, what is the difference between mnemonic code and machine code, ठीक है, यानी कि नेमोनिक कोड और जो मशीन कोड होता है इसमें क्या अंतर पाया जाता है। तो देखिए नेमोनिक कोड और मशीन कोड में जो जनरली अंतर पाया जाता है ये होता है कि mnemonic code are binary and mnemonic codes are in short hand English, और ये वाला क्या है कि mechanic codes are in short hand English and mnemonic codes are a high level language. इसका आंसर नहीं बता पाऊंगा यार, लेकिन जनरली ये वाला सही होगा, ठीक है, कि मैकेनिक, ठीक है, एक मिनट, एक मिनट, मैंने नेमोनिक पढ़ा ना, सॉरी, यहाँ पे गलत आंसर है क्या यार। चलिए इस क्वेश्चन को छोड़ देता हूँ मैं, इसको नहीं सकूँगा। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन है the software use to drive microprocessor based system is called, ठीक है, the software use to drive microprocessor based system is called, यानी कि हम लोग बोल सकते हैं कि माइक्रो प्रोसेसर का जो आधार प्रणाली होता है उसको चलाने के लिए जो सॉफ्टवेयर का प्रयोग किया जाता है उस सॉफ्टवेयर को क्या बोलते हैं। तो देखिए उसको हम लोग बोलते हैं असेंबली लैंग्वेज प्रोग्रामर, ठीक है, असेंबली लैंग्वेज प्रोग्रामर। 50 नंबर हमारा क्वेश्चन है और इसमें पूछा गया है कि ट्रांसलेटर जो होता है, translator which are use to convert source code into machine code understandable code, ठीक है, यानी कि देखिए ट्रांसलेटर होता है जिसमें हमको हिंदी में अनुवादक बोलते हैं, ठीक है, और उस सोर्स कोड को मशीन कोड में चेंज करता है ताकि कंप्यूटर समझ सके। और इसमें आपका कंपाइलर का यूज किया जाता है, असेंबलर का भी यूज किया जाता है और इंटरप्रेटर का भी यूज किया जाता है। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑल ऑफ these, 50 का डी। अब यहाँ से थोड़े थोड़े आसान आसान क्वेश्चन है 50 के बाद। क्वेश्चन USB का फुल फॉर्म क्या होता है? तो USB का फुल फॉर्म होता है यूनिवर्सल सीरियल बस या यूनिवर्सल सीरीज बस, ठीक है, कुछ भी हो सकता है, यूनिवर्सल सीरियल बस या यूनिवर्सल सीरीज बस। नेक्स्ट है आपका कि what is internet. एक मिनट यार, काफ़ी ज़्यादा लंबा वीडियो हो गया। What is internet, देखिए बस 52 तक क्वेश्चन तक करते हैं कि इंटरनेट क्या है। इंटरनेट क्या है तो दोस्तों ये जो है आपका बहुत सारे नेटवर्कों का ग्रुप होता है। तो इंटरनेट क्या हो जाएगा, यहाँ पे देखिए ना, सिंगल नेटवर्क होगा नहीं, ऑप्शन ए। नेक्स्ट है आपका vast collection of different network और inter connection of local area network, inter connection of wide internet. देखिए इंटरनेट क्या है होता है, a vast collection of different network, option B इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। और इसमें भी आपको पढ़ना पड़ेगा LAN, local area network, main metropolitan area network, wide area network पढ़ना पड़ेगा, वेन, ठीक है। इसको सबको नेक्स्ट क्लास में हम इसको कंप्लीट कर लेंगे पूरा। बाकी जितना भी क्वेश्चन है 100 क्वेश्चन, इन सभी का PDF मैं इसी वीडियो में दे दूंगा। देखिए मैं ये नहीं चाहता कि मैं अगर पढ़ाऊँ तभी आप पढ़ें, नहीं, मैं नहीं भी पढ़ाऊँ, अगर आपको पढ़ने का इच्छा है तो आप खुद भी पढ़ सकते हैं, मैं PDF दे दे रहा हूँ, ठीक है। <coughs> बहुत से लोग PDF ही नहीं देता है, ठीक है, कि मेरा व्यूज़ जाएगा, नहीं यार व्यूज़ जाए या नहीं जाए, सबसे मैंने आपका हेल्प करना, ठीक है, और वो होना चाहिए। आप पढ़ सकते हैं। और इसका मैंने हिंदी भी ट्रांसलेट कर दूंगा, ठीक है, हिंदी ट्रांसलेट करके दे दूंगा, क्योंकि मुझे खुद बोलने में दिक्कत हो रहा है और आप लोग को अगर दिक्कत होगा तो हो ही जाएगा, हिंदी ट्रांसलेट करके ही दे दूंगा, ठीक है। हिंदी इंग्लिश दोनों में दे दूंगा PDF। Thank you, bye. और 100 पेज का दूंगा, ठीक है।